Hello everyone, welcome to Eklavya Snatak. और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बीए प्रोग्राम semester 3 से जो आपका सब्जेक्ट है history of India from twelve hundred to 1550, इसकी unit 6 करवाने वाला हूँ इंग्लिश मीडियम में। और आपको बता दूं ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी पे बेस्ड आपका जो लेटेस्ट सिलेबस है उसके according easy summary main main topics आपको करवाने वाला हूँ और पीडीएफ नोट्स भी आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इंस्टा पे मुझे ज़रूर फॉलो कर लें, अगर आपकी कोई क्वेरी है तो वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो। और Telegram Group आप हमारा ज्वाइन कर लो, एकलव्य स्नातक 1, और यहाँ पे आपको पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। और सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Qutub complex, कैसे इसका डेवलपमेंट हुआ, क्या-क्या चीज़ें आती हैं Qutub complex के अंदर। so, सबसे पहले Qutub complex का जो डेवलपमेंट है वो अलग-अलग स्टेजेस में हुआ, मींस अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग रूलर्स आए जिन्होंने कुछ ना कुछ उसमें बनवाया। जैसे सबसे पहले Qutub minar का कंस्ट्रक्शन होता है 1192 से लेके 1220 तक, ठीक है। तो सबसे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक जो है, जो कि दिल्ली सल्तनत को जिसने स्टार्ट किया था, उसने इसका कंस्ट्रक्शन करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। जो इसकी पहली मीनार है, जो पहला जो इसका जो पहली मंजिल है वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही कंप्लीट करवाई थी। बाद की जो इसकी मीनारें थी ऊपर की, वो आगे आने वाले जो इसके सक्सेसर्स थे iltutmish और फिरोज शाह तुगलक, उसने बनवाई थी। ये Qutub minar जो है ये विक्ट्री का सिंबल है, मीन्स जो इन्होंने यहाँ पे जीते थे जो भी लड़ाइयाँ वगैरह, उसका सिंबल था ये। Then उसके बाद जो आपके यहाँ पे दिख रहा है स्क्रीन के सामने, ये भी Qutub complex के अंदर एक आर्किटेक्चर है जिसको कहा जाता है Alai darwaza. और मैं आपको बताता हूँ कि जो Alai darwaza है ये अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था, जो दिल्ली सल्तनत का काफ़ी पावरफुल रूलर था। 1311 में बनवाया था। बहुत ही इंप्रेसिव गेटवे है, रेड सैंडस्टोन और वाइट मार्बल को मिक्स करके ये बना रखा है। आप यहाँ पर देखो, ये रेड रेड वाला रेड सैंडस्टोन है और वाइट वाइट मार्बल भी है बीच बीच में। और ये है Quwwat ul islam mosque, यानी कि ये मस्जिद है। और इसके बारे में ये कहा जाता है कि ये 27 हिंदू और जैन मंदिरों को तोड़कर उनका जो मलबा था वो यूज करके इसको बनाया गया था, इस मस्जिद को। so ये लिखा है, प्रूफ है, इसके बाहर बोर्ड लगा हुआ है, उसके ऊपर लिखा हुआ है, तो ये चीज हो जाएगी। फिर उसके बाद आता है जो आपका लौह स्तंभ, Iron Pillar. ये Iron Pillar जो है ये बहुत पुराना है, ये दिल्ली सल्तनत से भी पुराना है। Iron Pillar जो कि कुव्वतुल, जो Quwwat ul islam मस्जिद के बिल्कुल आंगन में बना हुआ है, और इसके ऊपर संस्कृत में इंस्क्रिप्शन लिखे हुए हैं, मींस संस्कृत भाषा में इसके ऊपर चीजें लिखी हुई हैं। और उसके बाद आता है Tomb of iltutmish, ठीक है। ये जो मकबरा है iltutmish का, ये इस तरीके से बना हुआ है, ये भी आसपास ही है, वहीं पर Qutub complex के अंदर ही है। Then उसके बाद मैं आपको बताऊं, ये आपको दिखाता है कि कैसे जो इस्लामिक आर्किटेक्चर था वो होता था। Then फिरोज शाह तुगलक जो था उसने और एक्सपेंशन का काम करवाया 1351 से लेकर 1388 तक।
फिरोज शाह तुगलक जो था उसने रेनोवेशंस करवाए Qutub complex के अंदर अपने टाइम पर। उसने इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर स्ट्रक्चर जो होता है, द हौज़ ए शमसी, बहुत बड़ा वाटर टैंक था, वो बनवाया था। और बाद में कुछ चीज़ें ऐड करी गई थी, ठीक है, धीरे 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 धीरे, जैसे इमाम था एक ज़मीन, इमाम ज़मीन नाम से एक था इनका इमाम, so वो मतलब मौलवी टाइप था, so उसका टॉम्ब, उसका मकबरा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। फिर एक ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट थे जेम्स बुर्गीज, वो भी यहाँ पर आए थे, उन्होंने भी यहाँ पे कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ दोबारा से रिनोवेट करवाने की कोशिश करी थी नाइनटीन सेंचुरी में। देन आपको अब हम्पी के आर्किटेक्चरल फीचर्स आपको बता देता हूँ। हम्पी जो कि विजयनगर किंगडम की कैपिटल थी, कर्नाटका के अंदर है और यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। इसमें सबसे पहले विट्ठल टेम्पल कॉम्प्लेक्स आता है। विट्ठल मंदिर ये आपके सामने है, कुछ इस तरीके से दिखता है विट्ठल मंदिर, विट्ठल देवता का मंदिर है। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसके ऊपर कार्विंग्स हैं जो कैसे इतनी सुंदर तरीके से की गई हैं। देन उसके बाद आता है विरूपाक्ष टेम्पल। ये माना जाता है भगवान विरूपाक्ष का टेम्पल है और इसके अंदर इसकी एक फीचर ये है कि इसमें एंट्री गेट बड़े-बड़े लगे हुए हैं जिसको गोपुरम कहा जाता है, एंट्री गेट्स लगे हुए थे। देन उसके बाद यहाँ पे आता है हजार राम टेम्पल, मीन्स हजारों राम। क्यों ऐसा कहा गया है कि इसकी दीवारों पर रामायण के बहुत सारे डिपिक्शंस देखने को मिलते हैं, so इस वजह से इसका नाम भी हजार राम रखा गया है। देन उसके बाद आता है अक्षुत राय टेम्पल, और अक्षुत राय टेम्पल जो है ये मार्केट एरिया के अंदर था। ये टेम्पल बहुत ही बड़ा और बहुत ही अच्छा था, आप देख सकते हो, आपको फोटो में दिख रहा होगा, ठीक है। और यहाँ पे बहुत ही बड़ी-बड़ी यहाँ पे पिलर्स हैं, इसके अंदर कार्विंग्स करी हुई हैं, बहुत सुंदर आर्किटेक्चरल स्किल्स आपको देखने को मिलेंगी कि उस टाइम के भाई लोग कारीगर कितने अच्छे थे। देन लोटस पैलेस आता है। लोटस पैलेस कुछ इस तरीके से दिखता है। ये कैसा दिखता है कि जो लोटस की पंखुड़ियाँ होती हैं उसके जैसा कुछ ऐसा डिजाइन बनाया गया था। माना जाता है ये एंटरटेनमेंट की जगह हो सकती है, ठीक है, यहाँ पे जो क्वींस वगैरह हैं वो आती हों। फिर आता है एलिफेंट का स्टेबल। ये क्या है कि हाथियों को रखने की जगह थी, हाथी इसके अंदर जाते थे, एलिफेंट्स का स्टेबल है ये, ओके। सो एलिफेंट्स का स्टेबल, और आप देखोगे इसके ऊपर गुंबद से बने हुए हैं गोल गोल से। सो ये इसका आर्किटेक्चरल डिजाइन था। फिर क्वीन का बाथरूम आता है, बहुत ही एक बड़ा रेक्टेंगुलर स्ट्रक्चर था बाथरूम जो था क्वीन का, और इसके अंदर बहुत ही अच्छा पानी गर्म करने का भी सिस्टम था, और जो, जो वाटर ड्रेनेज सिस्टम है वो बहुत अच्छा था। फिर कृष्णा टेम्पल कॉम्प्लेक्स आता है, भगवान कृष्ण को डेडिकेटेड ये पूरा कॉम्प्लेक्स था, जो कि कृष्णा बाजार भी थी एक वहां पर, ठीक है। और ये टेम्पल में भगवान कृष्ण के बचपन से जुड़ी हुई और लाइफ से जुड़ी हुई बहुत सारी डिपिक्शंस आपको देखने को मिलती हैं।
देन हम्पी बाजार जो कि मेन मार्केट थी हम्पी की, जिसमें सभी पुराने नए स्ट्रक्चर्स जो भी थे वो सब आपको देखने को मिलेंगे। और हम्पी बाजार एक बहुत बड़ा कमर्शियल सेंटर था विजयनगर का। so ये सब चीज़ें इसके आर्किटेक्चर के फीचर्स हैं और इतना ही है इस यूनिट के अंदर। आप इतना करके अगर हेडिंग्स को याद कर लेते हो अच्छे से तो आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, फीडबैक जरूर लिखें कमेंट बॉक्स में एंड वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय।